मैं है उसलामों दिन खान और आप देख रहे हैं प्रहाटाइम सील फाटा के रहने वाले अंकित पाटिल की याद दोपहर में मौत हो गई है अंकित की मौत पर परिवार का रोरोकर बुरा हाल है अंकित आपने मामा अनिल अलिमकर के घर सील फाटा में रहता है 24 वरसी अंकित पाटिल की मौत की जानकारी जो सामने आ रही है अंकित की मौत इंजेक्शन लगने की वजह बताई जा रही है तर असल 9 माई को अंकित का विवा होने वाला था और अंकित अपने शादी का कार्ड बाट रहा था कुछ कार्ड बाटने के बाद अंकित पाटिल अपने घर आ गया घर पहुंचते ही उसके सीने में दرद होने की शिकायत होने लेगी जिसके बाद अंकित पाटिल ने सेल फाटा पर बूरहानी क्लिनिक चलाने वाले डॉक्टर दावत खान से दबा ली करिवारवालों का कहना है कि डॉक्तर ने उसे दो when suf turn के युअ ऐसे लगाने के बाद अंकित की हालत और बिगणल गई जिसके बाद बताया जारहा है कि डॉक्तर दाउद कान खुर्द अंकित को ले इकर काल्सेखर असल सपताल के काल्सेखर अस्पताल में अंकित को बचाने का हर संभव कोसिस की गई मगर अंकित की मौत हो गई तो वहाँ पर इलाज करने के दर्में डॉक्टर की सबसे पहली प्रसेस से रहती है कि उसको बीपी चेक करना चाहिए उसका जो परसर कितना है वो देखना चाहिए वो विदाउट चेक के विगार उन्होंने उस को दो इंजेक्शन मारे और दो इंजेक्शन मारने के वज़े से उसका बीपी एकदम सा गिर गया और बीपी किरने के वज़े से वही वह किलने में गिर गया और उसको मुह से पेस वगएर आना लगा तो डॉक्टर ने खुद उठा के काल सेकर ऑस्पिटल बाजु में वहा पंपिंग किया गया पाल्सेगर डॉक्टर के तरफ से लेकिन वह अपरेट नहीं हुआ और उसे में उन्हों ने बोल दिया कि इनका इंतकार लगा करके तो इस बारे में मुझे ही मैं संदेज देना है कि आगे जाके बहुष्य में इसे जो दॉक्टर फरजी डॉक्टर है जि बड़ा स्ट्रोंग डोस देते हैं उसके वज़े से ऐसी सारी जाने जाती रहते हैं दाउतकान का इस बारे में तीन-चार हाथ से हो चुके उनके नाम से कापी सारी मसले उठे हैं लेकिन कोई कानूनन कारवा इनको पर आज तक की नहीं जी हां मैंने खुद सिल डाइगर प पोलिस टेशन पोचा और मैंनी पूरा जानकरी उनको दिया अब भविष्य में ऐसी किसी को दिक्कत ना इसके लिए में उनको यह जानकर देने के बात कुद सेनियर साहब ऑस्पिटल आए उनका स्टाप आए उन्होंने एसीप साफ को भी इसके बारे में जानकर दी सारे जो कारवाई करने के प्रोसेस से उन्होंने चालू की है अब मुझे भरोसा है पुलिस के उपर कि वह इसमें आखरीम मंजिल तक मामला पहुचाएंगे यह जो घटना घटी है बहुत दुकत घटना है ऐसी घटना हो नहीं नीची तो जो पेशन आपको पता है यह जो पाटिल जो है जो अभी मॉर्निंग में जो डिस्मेंसरी गया है यह बुलेट वेहिकल जो मतलब क्या बुलेट बाइक इतनी है बाइक हो तो डाइव कर सकता बुलेट तो सही था वाजाने बाद डॉक्टर ने उनको दो इंजिक्शन लगवाई तब तक सही था उसके बाद जाता है जाता है जहां से रिकवरी होती ही नहीं है तो इसके पीछे आप क्या को होगे डॉक्टर की लाव पर होगी ना तो आप कैसे कैसे कुछ और मैटर होगा तो हमको परिवार को हमको पुरे गाम वालों को डॉक्टर डावुद खान पे पुरा पुरा शक है कि उन्हों तरीके से उन्होंने इनका इलाज किया है और घटना हुई है और आने वाले 9 मही को ये बच्चे की शादी थी अब आप सुचिए एक साथ में कितनी मौती हुए है घर परिवार बरबाद हुआ खुद की जान जली गई वहाँ जिसस्यादी का एंगेजमिन हुआ हुआ वह ले पुलिस ने पुरी तरह सवयोग किया अभी तक डॉक्टर पी आया राटर साथ थे पूरा बरुसा दिया है कि हम कहीं चुक नहीं करेंगे जितनी सब्सक्राइब आने के बाद प्रोसेस टार्ट होगा अभी पूरा डिपेंड करता है कि पीम में क्या आता है पीम रिपोड क चीक नहीं है और उन्हें भी कालचेखर अस्पताल में भरती किया गया नौ मई को अंकित की शादी थी मगर वहीं अब उसकी मौध हो चुकी है परिवार के लोग डॉक्टर पर भी सवाल उठा रहे हैं कि आखिर वो कौन सा इंजेक्शन था जो डॉक्टर दाउत खान ने लगाया कि अंकित की मौध हो गई परिवार डॉक्टर पर भी सवाल उठा रहे हैं और जांच की मांग कर रहे हैं इस घटना की शिकायत अंकित के मामा अनिल अलिमकर ने डाइघर पुलिस स्टेशन में किये हैं पुलिस ने सौको कबजे में लेकर पोस्ट मौटम के लिए क आने के बाद ही पता चलेगा कि अंकित की मौत की असली वजह क्या है तो तमांग खबरों को जानने के लिए देखते रहे हैं प्रहाटाइंग